नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका reasoning के महत्वपूर्ण टॉपिक रक्त संबंध में। बने रहिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक। बहुत सिंपल वे से क्वेश्चनों को लेके चलूँगा, बिल्कुल आपका समय बर्बाद नहीं करेंगे। चैनल सब्सक्राइब और लाइक करने के लिए कोई भी समय बर्बाद नहीं किया जाएगा। तो दीपिका प्रियंका की सास हैं। देखिए ये हुई दीपिका और ये किसकी सास हैं? प्रियंका की। ठीक है, ये प्रियंका हो गई। और कह रहा है कि जिनके पति यानी इनके पति प्रियंका के रणवीर की पत्नी के ससुर हैं। ये रहे रणवीर और ये इनकी रही पत्नी और इनके ससुर ये हैं। ठीक है, तो इसका मतलब जो है कि रणवीर की पत्नी के ससुर हैं इनके पति, तो रणवीर दीपिका की कौन हो गई? ये हो गए हैं, नहीं नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट, ये प्रियंका इनकी माँ हो गई, प्रियंका इनकी माँ हो गई और ये दीपिका हो गई दादी। ठीक है, रणवीर की पत्नी के ससुर प्रियंका के पति हैं तो प्रियंका इसकी माँ हो गई। अब कह रहा है कि सलमान दीपिका के पति का इकलौता बेटा है। दीपिका के पति का इकलौता बेटा कौन है? सलमान। चलिए ठीक, इकलौता बेटा है और ये इसकी सास हैं, तो ये इसका पति ही तो सलमान हो गया। ये पति क्या हो गया? ये पति ही सलमान हो गया। ठीक है, अब कह रहा है कि कैंटीना रणवीर की माँ की इकलौती बेटी, रणवीर की जो माँ है प्रियंका, इसकी इकलौती बेटी कौन है? कैंटीना या कैटरीना, ये मिसप्रिंट है, कैटरीना है। ठीक है, जबकि कैंटीना रणवीर की माँ की, सलमान का कैंटीना से क्या संबंध है? सलमान, अब देखिए रणवीर की बहन है सलमान और रणवीर का पिता है, रणवीर की बहन है कैटरीना, रणवीर का पिता है सलमान, तो कैटरीना का पिता भी तो होगा सलमान, तो यहाँ ऑप्शन क्या आ जाएगा? पिता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्वास के पिता का इकलौता बेटा कृतिका का पति है। विश्वास, ये रहे विश्वास, विश्वास के पिता का इकलौता बेटा, ये विश्वास के हैं पिता, ठीक है, विश्वास के पिता जो भी हों, नहीं पता अभी क्लियर नहीं है, लेकिन ये विश्वास के पिता हैं ऊपर। विश्वास के पिता का इकलौता बेटा कृतिका का पति है। इकलौता विश्वास के पिता का इकलौता बेटा, यानी विश्वास ही कृतिका का पति है, ये हो गई कृतिका। जब पिता का इकलौता बेटा है तो वही तो हो जाएगा, तो ये कौन हो गए, ये इसकी पत्नी हो गई, ठीक है, कृतिका इनकी पत्नी हो गई। अब आगे बढ़ते हैं हम। कह रहा है कि अंशुल की शादी विवेक के इकलौते भाई से हुई है। अंशुल की शादी, ये अंशुल, अंशुल या अंशुला जो भी होगा नाम, ये हो गया अंशुल या अंशुला, ठीक है। और इनकी शादी विवेक, ये हो गए विवेक, और इनका बीच में कोई भाई है उससे इनकी शादी हुई है, ठीक है। अंशुल की शादी विवेक के इकलौते भाई से। विश्वास अंशुल का बेटा है, विश्वास अंशुल का बेटा है तो यही तो हो गया विश्वास। विश्वास क्या है, अंशुल का बेटा है, इसका बेटा ये है और ये इसका पति है, तो फिर यही तो हो गए। अब इनका नाम क्या, वैभवी कृतिका की बेटी है, ये कृतिका इसकी बेटी है वैभवी, ठीक है। ये कौन है, बेटी। अगर जब इसकी बेटी है तो ये इसकी भी बेटी हो गई, विश्वास की भी बेटी हो गई, विश्वास कृतिका पति पत्नी है तो इसकी भी बेटी हो गई। पूछ रहा है राज का वैभवी से क्या संबंध है, नहीं नहीं, राज और विवेक भाई हैं, ये अब निकल के आए राज, ये हैं राज विश्वास के पिता। तो राज विश्वास के पिता हैं तो विश्वास की बेटी के कौन हो गए, दादा। कौन हो गए, दादा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई ने एफ से कहा आप मेरे बेटे की, यानी एफ से कहा कि एफ जो है ई के बेटे की पत्नी के ससुर हो। अब इसका बेटा ये, इसके बेटे की पत्नी तो इसकी बहू हो गई, और बहू का ससुर तो ये कौन हो गया, पति हो गया, ठीक, या फिर में पति का संबंध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनीष नितिन का भाई है। मनीष और नितिन ये कौन है, ये दोनों हैं भाई भाई, ठीक है, इन दोनों में भाई का संबंध है, मनीष और नितिन में भाई भाई का संबंध है। शांत दया की माँ है, तो ये शांत हो गया या शांता, शांता, और ये हो गए दया, ठीक है, इसकी ये कौन है, माँ है, ठीक है। और मनीष की मौसी या मामी है, मनीष की ये कौन है, या तो मौसी है या फिर मामी है। मनीष और दया से क्या संबंध है? देखिए ये मनीष की मौसी या मामी है, और मौसी मामी का लड़का क्या होता है? या तो मौसेरा भाई होगा या ममेरा भाई होगा। आगे आंसर। नेक्स्ट है महावीर नजमा के पति हैं। ये रहे महावीर, और ये पति किसके हैं? ये पति हैं नजमा के, ठीक है, नजमा के पति हैं। आगे कह रहा है कि नजमा के बेटे कामरान, ये नजमा का बेटा है, सॉरी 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 भाई, नजमा का बेटा कौन है? कामरान, तो इसका भी बेटा हो गया। इन दोनों की ये कौन है बेटा भाई? ये इसका पति पत्नी है नजमा, नजमा और महावीर पति पत्नी है, तो कामरान दोनों का बेटा हो गया। कामरान, नजमा के बेटे कामरान की पत्नी रेशमा, इनकी पत्नी कौन है भाई? रेशमा है, ठीक है। रेशमा कौन है? इनकी पत्नी किसकी? कामरान की। तो महावीर कौन हो गए? पुत्रवधू। कामरान की पत्नी रेशमा का अशरफ नाम का एक बेटा है, और ये रहे अशरफ, अशरफ, अशरफ कामरान का भी बेटा है और रेशमा का भी बेटा है, क्योंकि कामरान और रेशमा पति पत्नी है, तो इनका बेटा कौन है? अशरफ। अशरफ की इकलौती बहन कौन है? ऊर्जा। इनकी बहन है ऊर्जा, तो ऊर्जा की ये माँ हो गई और कामरान पिता हो गए। अब कह रहा है महारथी, महाथिर, महाथिर नहीं महावीर, और ऊर्जा में किस, तो ये कौन हो गए इसके? इनके तो ये पिता हैं, तो इनके कौन हो गए? दादा हो गए। सीधा सा आंसर निकल आया। चलिए ये क्वेश्चन पाँच हमने कंप्लीट किए हैं reasoning के। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।